नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर आशीष। दोस्तों, अभी जैसे मौसम बदल रहा है, गर्मी जा रही है, सर्दी आ रही है, तो ऐसे मौसम में परिवार में अक्सर सर्दी, खांसी, जुकाम, नज़ला हो जाता है। तो आज मैं आपको ऐसा होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन बताऊंगा जिसको अगर आप अपने घर पे रख लोगे तो आपको आपके परिवार में ये सब प्रॉब्लम आएंगी तो तुरंत ही ठीक हो जाएंगी। इन दवाइयों को आप प्रिवेंटिव के रूप में भी ले सकते हो। अगर आपके पड़ोस में किसी को वायरल इन्फेक्शन हो गया है और आप चाहते हो वो वायरल इन्फेक्शन मुझे ना हो, जिस कारण से जुकाम होता है, खांसी होती है, बुखार होता है, तो अगर आप इन सब से बचना चाहते हैं तो आप प्रिवेंटिव के रूप में अपने फैमिली के हर एक मेंबर को आप ये दवाई दे सकते हैं, जिनसे उनको कोई भी समस्या नहीं होगी। दोस्तों, सर्दी, जुकाम, नजला, खांसी जब ये होता है तो ये दो अवस्थाओं में होता है, यानी कि इसकी दो कैटेगरी होती हैं। अगर आपके परिवार के किसी सदस्य को आज ही जुकाम हुआ है तो पहले दिन तो उसका नाक टपकता है, यानी नाक से बिल्कुल पानी जैसा पदार्थ निकलता है, छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं। फिर शाम तक चलते चलते उसके सिर में दर्द होने लगता है। उसके अगले दिन रोगी को गले में समस्या होती है, गले में दर्द बढ़ जाता है, गले में जकड़न हो जाती है। इस तरह से रोग की दूसरी कंडीशन में आदमी का नाक टपकना तो बंद हो जाता है, लेकिन यही समस्या उसके गले में आ जाती है और गले से ये समस्या उसके फेफड़ों में चली जाती है, यानी इन्फेक्शन फेफड़ों में चले जाता है और व्यक्ति को खांसी हो जाती है। खांसी के साथ साथ आदमी को बुखार भी हो सकता है। तो यहाँ पर मैं आपको दो तरह की दवाइयाँ बताऊंगा। एक तो रोग की पहली अवस्था में देने वाली दवाई। अगर आप रोग की पहली अवस्था में ही ये दवाई दे दोगे तो रोग आगे नहीं बढ़ेगा और उसी दिन ही व्यक्ति की बीमारी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो रोग की पहली अवस्था की सबसे अच्छी दवाई है एकोनाइट 30। रोगी को ठंडी हवा लग गई है जिससे उसे छींकें आनी शुरू हो गई हैं, शरीर में व्याकुलता है, बेचैनी है, छींकें बहुत ज़्यादा आ रही हैं, आंखों से भी पानी आ रहा है, तो रोग की इस पहली अवस्था में एकोनाइट 30 को चार चार बूंदे हर एक घंटे के अंतराल पे 8 से 10 बार देना चाहिए। ऐसा करने से बीमारी आगे नहीं बढ़ेगी और उसकी ये प्रॉब्लम वहीं ठीक हो जाएगी। रोग की पहली अवस्था में दी जाने वाली दूसरी होम्योपैथिक दवाई है एलियम सीपा। इसको भी 30 पोटेंसी में देना होता है। जब छींकें बहुत ज़्यादा आए और नाक से जो पानी आता है उसमें जलन हो, गर्म कमरे में जाने से रोगी का रोग बढ़ जाए और खुली हवा में जाने से उसे अच्छा महसूस हो, तो इस कंडीशन में एलियम सीपा 30 को चार चार बूंदे दिन में 3 से 4 बार देना चाहिए। दोस्तों, रोग की पहली अवस्था की तीसरी दवाई है आर्सेनिक एल्बम। इसे भी 30 पोटेंसी में ही लेना चाहिए।
आर्सेनिक एल्बम के लक्षण ये हैं कि यदि व्यक्ति के आंखों से भी पानी आता हो, नाक से भी पानी आता हो और व्यक्ति को बार बार प्यास लगती हो। दोस्तों, आर्सेनिक एल्बम वायरल इन्फेक्शन की भी सबसे अच्छी दवाई है। अगर आप इन्फेक्शन से पहले भी आर्सेनिक एल्बम को पेशेंट को दे देते हो तो उसे इन्फेक्शन बिल्कुल नहीं होगा। तो दोस्तों, इस प्रकार आप ये तीनों दवाई एक साथ भी दे सकते हो और अपने लक्षणों के अनुसार अलग अलग भी दे सकते हो। आर्सेनिक एल्बम को ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना है, इसकी थर्टी पोटेंसी दिन में तीन बार चार चार बूंद ले सकते हैं। दोस्तों, इस प्रकार आपकी बीमारी आगे नहीं बढ़ेगी और पहले दिन में ही आपको एक अच्छा उपचार मिल जाएगा और आपकी बीमारी वहीं ठीक हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, अगर आपने दवाई लेने में देरी कर दी है और आप रोग की दूसरी अवस्था पर पहुंच गए हैं, रोग की दूसरी अवस्था कैसी होती है? इसमें आपकी नाक से पानी गिरना बंद हो जाता है और आपके सिर में दर्द और गले में दर्द होने लगता है। यानी जो आपके नाक की झिल्ली के अंदर इन्फेक्शन था वो इन्फेक्शन आपके गले के अंदर चला जाता है। ये होता है बीमारी के दूसरे दिन और यही इन्फेक्शन फिर फेफड़े के अंदर भी चला जाता है, जिससे व्यक्ति को खांसी हो जाती है। तो रोग की दूसरी अवस्था में हमें कौन-कौन सी दवाई लेनी चाहिए? इसकी सबसे पहली दवाई है पल्सेटिला थर्टी। पल्सेटिला थर्टी को तब लेना है जब व्यक्ति का नाक टपकना बंद हो जाए। इस कंडीशन में व्यक्ति के नाक से पानी टपकना बंद हो जाता है और पानी एक गाढ़े पदार्थ का रूप ले लेता है, जिस कारण से नाक बंद हो जाती है, व्यक्ति को प्यास बिल्कुल नहीं लगती। तो इस कंडीशन में पल्सेटिला थर्टी को चार चार बूंदे दिन में तीन से चार बार लिया जा सकता है, जिससे उनकी इस कंडीशन में काफ़ी आराम आएगा। दूसरी दवाई है ब्रायोनिया थर्टी। ब्रायोनिया थर्टी को भी बीमारी की दूसरी अवस्था में दिया जा सकता है। अगर आपका इन्फेक्शन गले में चला गया है या छाती में चला गया है तो ऐसी कंडीशन में ब्रायोनिया थर्टी बहुत अच्छा काम करती है। ये गले की सूजन को कम करती है। आपकी अगर ट्रेकिया के अंदर इन्फेक्शन चला गया है, श्वास की नली के अंदर इन्फेक्शन चला गया है, तो उस इन्फेक्शन को, उस एलर्जी को ख़त्म करने के लिए ब्रोनिया थर्टी का उपयोग किया जाना चाहिए। ये बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। ब्रोनिया थर्टी को भी आप चार चार बूंदे दिन में तीन बार ले सकते हैं। दोस्तों, तीसरी होम्योपैथिक दवाई है इपिकॉक थर्टी। अगर इन्फेक्शन आपके फेफड़ों में चला गया है, इसके लक्षण ये है कि आपकी छाती के अंदर कभी खुजली जैसी होगी, जब आप खांसोगे तो छाती के अंदर दर्द भी हो सकता है और खांसते खांसते आपको उल्टियाँ भी लग सकती हैं। यानी कि आपको फेफड़े के अंदर जो एलर्जी है वो चली गई है, जो इन्फेक्शन है वो फेफड़े के अंदर चला गया है, तो इस कंडीशन में इपिकॉक लेना चाहिए। इपिकॉक को थर्टी पोटेंसी में चार चार बूंदे दिन में चार से पाँच बार लिया जा सकता है। इपिकॉक आपके फेफड़ों से जो मलगम जम गया है उसको बाहर निकाल देगी, फेफड़ों को बिल्कुल साफ कर देगी। आपकी ट्रेकिया के अंदर जो बलगम चिपका हुआ है उसको भी इपिकॉक पतला करके बाहर निकाल देगी। दोस्तों, रोग की दूसरी अवस्था की जो मैंने तीन दवाई आपको बताई, इन तीनों दवाइयों को आप साथ साथ भी इस्तेमाल कर सकते हो। पहली दवाई है पल्सेटिला थर्टी, दूसरी दवाई है ब्रोनिया थर्टी और तीसरी दवाई है इपिकाक थर्टी। ये बीमारी की दूसरी अवस्था में देनी है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं फीवर की। अगर आपको खांसी जुकाम के साथ साथ फीवर भी आ जाता है तो आपको दो होम्योपैथिक दवाई लेनी है।
पहली दवाई का नाम है बेलाडोना 30। बेलाडोना के प्रयोग से आपका फीवर तुरंत ही उतर जाएगा। और दूसरी दवाई है रस्टॉक्स 30। ये दोनों दवाई आपको साथ-साथ इस्तेमाल करनी है। इन दोनों दवाइयों की चार-चार बूंदें दिन में 3 बार लीजिए तो ये आपके फीवर को भी ठीक करेंगी, आपके गले के इन्फेक्शन को भी ठीक करेंगी और आपके सिर दर्द और बदन दर्द में भी आराम करेंगी। तो दोस्तों, इस प्रकार मैंने आपको ये जितनी भी प्रकार की दवाइयाँ बताई, आप इनमें से कोई भी 2 या 3 दवाई चूज करके इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप प्रिवेंटिव के रूप में इन दवाइयों को लेना चाहते हैं तो मैं आपको केवल एक दवाई रिकमेंड करूंगा, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा वायरल इन्फेक्शन फैल रहा है। उससे बचाव के लिए आप आर्सेनिक एल्बम 30 को 4-4 बूंदे अपने घर के सभी सदस्यों को दे दीजिए। छोटे बच्चों को केवल एक ड्रॉप देनी है। तो दोस्तों, इस प्रकार आप अपने परिवार को सर्दी खांसी जुकाम से बचा सकते हैं। दोस्तों, आपको हमारी जानकारी कैसी लगी आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आज इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। आपको मेरा नमस्कार।